बेहद स्वागत है जी सभी स्टूडेंट्स का, एक बार फिर हाजिर हैं, हमारे साथ हैं जसमीत भाटिया जी। जसमीत भाटिया जी Landmark Immigration के चीफ हैं, डायरेक्टर हैं और बड़े लंबे वक्त से यूएसए, कनाडा और Australia स्टूडेंट्स को गाइड कर रहे हैं। Landmark immigration अलग-अलग देशों के अलग-अलग कैटेगरी के 20,000 से भी ज़्यादा वीज़ा लेने में स्टूडेंट्स को हेल्प कर चुका है। आज हम बात Australia की करेंगे और समझेंगे Australia का कंप्लीट प्रोसेस, Australia का A to Z complete process क्या है, जिसमें फ्रेश स्टूडेंट्स जो हमारे रिसेंट पास आउट हैं या पास आउट होने वाले हैं और जो पुराने स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने पिछले साल दो साल में Australia के लिए जो एलिजिबल हैं, जिन्होंने टेन प्लस टू की है या जिन्होंने ग्रेजुएशन की है, टेक्निकल एजुकेशन आपके पास है, तब भी आपके लिए Australia में क्या पॉसिबिलिटी है, A to Z information Jasmeet ji हमारे साथ शेयर करेंगे। जसमीत जी आपका स्वागत है जी।
Hello everyone.
Thank you so much Jasmeet ji. A to Z चाहूंगा मैं Australia को आप एक्सप्लेन करें, अप्लाई करने से लेकर रिजल्ट तक क्या क्या प्रोसेस हैं, फंड्स कितने चाहिए, किस तरह के स्टूडेंट्स को ज़्यादा रिजल्ट्स मिलेंगे, कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ का कंपैरिजन करिए।
सो डेफिनेटली Australia एक डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट है, काफ़ी लोग तो Australia कर ही नहीं पाते। सो स्टूडेंट्स, जब हम Australia study visa की बात करते हैं तो assessment level 1, assessment level 2, assessment level 3, आपका कंट्री कौन से असेस लेवल में आता है, 1 2 3। सो जो इंडिया है वो 3, असेसमेंट लेवल 3 में आता है हमारा कंट्री। सो जब हम इसकी बात करते हैं तो फिर आ जाता है C O E। Student, C O E क्या होती है? Confirmation of enrolment. C O E हमें कब मिलती है? जब जी टी क्लियर होती है। सो ये सारे टॉपिक्स हैं, बड़े कंफ्यूजन वाले टॉपिक्स हैं, स्टूडेंट्स को नॉलेज नहीं होती है। स्टूडेंट किसी एजेंट के पास जाते हैं और वो उसे बोलते हैं कि आप हमें इस मच अमाउंट आप हमें दे दो या आप हमें वीज़ा के बाद इतना पैसे दे देना and we will proceed your case. So secondly, first चीज़ मैं ये बताना चाहूँगा कि जब Australia में रिफ्यूज़ल आती है तो स्टूडेंट्स रीफाइलिंग में वीज़ा लेना काफ़ी टफ है। न्यूजीलैंड, Australia, यूके में रीफाइलिंग में वीज़ा लेना काफ़ी टफ है, या तब ले सकते हो अगर उन्होंने फर्स्ट रिफ्यूज़ल में आपको कहा हो कि अगर बेटर डॉक्यूमेंट्स या बेटर एक्सप्लेनेशन आप दे सकते हो। जनरली सेकेंड टाइम में वीज़ा लेना इन तीन कंट्रीज़ में, Australia, यूके, न्यूजीलैंड में बहुत ही मुश्किल हो जाता है until and unless you have a very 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 strong reason of refiling. So जब आप फर्स्ट टाइम अपना केस लगाते हो स्टूडेंट्स, तो हमें ये चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए कि हम कौन सी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में अप्लाई कर रहे हैं। First thing which is really really important कि हम कौन सी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में अप्लाई कर रहे हैं, because वहाँ पे भी लेवल वन यूनिवर्सिटीज़ हैं, जैसे ए एन यू हो गया, यूनिवर्सिटी ऑफ सिडनी हो गया, सो जो कि लेवल वन यूनिवर्सिटीज़ में आ जाती हैं, जिनके अंदर अगर हम फंड्स शो नहीं भी करते तब भी इंटरव्यू बेस पे आपकी सी ओ ई आ जाती है, जी टी ई क्लियर हो जाती है। बट जो फंड्स की वेरिफिकेशन आजकल इन केसेस में हाई कमीशन कर रहा है, ऑस्ट्रेलियन हाई कमीशन कर रहा है। तो आपने देखना है कि आप लेवल वन यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर रहे हैं, लेवल टू यूनिवर्सिटी या कॉलेज में अप्लाई कर रहे हैं या लेवल थ्री में। सो अगर लेवल थ्री किसी कॉलेज में आप अप्लाई कर रहे हैं, जो कहता है, जो मैं भी आज ऐड देख के आया हूँ कि गैप एक्सेप्टेबल है यूएस Australia में, सो मैं स्टूडेंट्स को कहना चाहूँगा कि gap is not acceptable in Australia if you are a fresh twelfth pass out student. So right now Australia is accepting only 2022 pass outs only, level one and level two university colleges. इसके पहले से सिर्फ ग्रेजुएट स्टूडेंट्स ही एक्सेप्ट किए जा रहे हैं। ग्रेजुएट स्टूडेंट्स गैप के साथ नहीं अप्लाई कर सकते, एक्सपीरियंस के साथ अप्लाई कर सकते हैं। सो आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, आपके पास इनकम टैक्स रिटर्न्स होनी चाहिए, आपके पास रिलीविंग लेटर होनी चाहिए, आपके पास सारे प्रूफ्स होने चाहिए अगर आप एक्सपीरियंस शो कर रहे हैं आफ्टर your graduation. सो इसके बाद क्वेश्चन आता है कि सर मेरे को दस साल का एक्सपीरियंस है, क्या मेरा Australia का वीज़ा लग सकता है? बिल्कुल लग सकता है। आपका दस साल का एक्सपीरियंस है, आप बैचलर्स हो, मैरिड हो, बच्चे हैं, आपका बिल्कुल Australia का वीज़ा लग सकता है और लग के आ भी रहे हैं। सो रिसेंटली हमारे बहुत सारे Australia के वीज़ा लग के आ भी रहे हैं। सो स्टूडेंट्स, जो student plus two pass out है वो बैचलर डिग्री में अप्लाई करे। डिप्लोमा में I will not advise anybody to apply, क्योंकि डिप्लोमा में रिफ्यूजल्स ही आ जाती हैं, नाइन्टी परसेंट रिफ्यूजल के ही चांसेस हैं। सो आप बैचलर डिग्री में अप्लाई करें एंड असेसमेंट लेवल वन और टू कैटेगरी के इंस्टीट्यूट्स में ही अप्लाई करें, थ्री में मत अप्लाई करें। दूसरी बात, फंड्स। फंड्स के ऊपर तीन महीने पुराने होने चाहिए। आपके पेरेंट्स आपको स्पॉन्सर कर सकते हैं, आपके ग्रैंड पेरेंट्स आपको स्पॉन्सर कर सकते हैं, but genuine funds are required to clear GTE. अब जीटीई होती है जेन्युइन टेम्परेरी एंट्रेंट, मतलब कि अगर आप जेन्युइन टेम्परेरी एंट्रेंट नहीं हो और अगर आपको यूनिवर्सिटी खामखाई सीओई दे रही है, that means कि यूनिवर्सिटी के वीज़ा सक्सेस रेट अगर कम होता है, सपोज यूनिवर्सिटी ने सौ बच्चों को जीटीई दी और अगर नब्बे को वीज़ा नहीं मिला तो ऑस्ट्रेलियन हाई कमीशन भी उस इंस्टीट्यूट से पूछती है कि आपने सीओई क्यों दी। So it is a technical matter. बिल्कुल ऐसा किसी और कंट्री में नहीं होता कि हाई कमीशन पूछती है। यूके में पूछने लग गए हैं because UK and Australia are sharing same kind of system. UK के पास कैस है, Australia के पास सीओई है। सो सीओई आने का मतलब है कि आपका 90 परसेंट वीज़ा अप्रूव हो गया, क्योंकि अगर सीओई के बाद रिफ्यूज़ल आ जाती है उसके पीछे आपके फंड्स का ही रीज़न हो सकता है कि आपने जो फंड्स लगाए थे वो जेन्युइन ना हो, उन, उनकी प्रॉपर वेरिफिकेशन ना हुई हो। नहीं तो सीओई आने के बाद 90 परसेंट आपका वीज़ा वीज़ा अप्रूव होके ही आता है। सो राइट now अगर landmark immigration की भी बात करें तो पिछले छः महीने में हमने भी, हमारा सक्सेस रेट भी 90 परसेंट ही चल रहा है और हम स्टेप वाइज प्रोसीजर फॉलो करते हैं। We don't follow any package system. आप हमारे को अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे, we will forward, we will give you two three options कि ये दो तीन यूनिवर्सिटीज़ में आप अप्लाई कर सकते हैं। उन यूनिवर्सिटीज़ से आपकी ऑफर लेटर आती है, उसके ऊपर जो कंडीशंस लिखी होती है कि आप अपने फंड्स के डॉक्यूमेंट दें, आप कंडीशंस मेट करते हैं तो आप आगे अपना केस प्रोसीड कर सकते हैं। एंड सेकेंडली, जब आप अपना केस प्रोसीड करते हैं तो कुछ यूनिवर्सिटीज़ इंटरव्यू ले रही हैं, कुछ यूनिवर्सिटीज़ इंटरव्यू के बिना ही जीटीई क्लियर कर रही हैं, और जब आपकी सीओई आती है उसको लेके आप अपनी एम्बेसी में फ़ाइल प्रोसीड कर सकते हैं। हेल्थ इंश्योरेंस भी करानी पड़ती है, पहले ही ओवरसीज़ हेल्थ इंश्योरेंस करानी पड़ती है हमको, जो कि मैंडेटरी है before even submitting. So Australia offer letter apply करने के लिए आप हमारे नियरेस्ट ऑफिस विजिट करें। सो, आप हमारी एक्सपर्ट गाइडेंस लेना चाहते हैं, मेरे से मिलना चाहते हैं, कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे नियरेस्ट ऑफिस विजिट करें। हमारे ऑफिसेज डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पे हैं। हरियाणा में भी हमारे दो ऑफिस हैं, करनाल, जींद, जम्मू में हमारा ऑफिस है, वडोदरा गुजरात में हमारा ऑफिस है। इसके अलावा चंडीगढ़, मोहाली, लुधियाना, जलंधर, अमृतसर, बठिंडा, मोगा। आप नियरेस्ट ऑफिस विजिट करके आप अपनी क्वेरी सॉल्व कर सकते हैं। Thank you.
चलिए, बड़ी क्लैरिटी से Australia को एक्सप्लेन किया है जसमीत जी ने। Nine zero four one three nine zero four one two इस नंबर पे फ़ोन करें। कोई भी कंफ्यूजन है तो इस नंबर पे बात करके आप उस कंफ्यूजन को दूर करें। Thank you so much Jasmeet.